मैं Ramkesh meena, सहायक आचार्य Hindi, B.A Part 1 के प्रथम प्रश्न पत्र में सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। जैसा कि आज का हमारा विषय है कबीरदास द्वारा रचित साखी शब्द रमैनी, जो बीजक के नाम से रचित है, उसी के संकलित कुछ पद हैं, उन्हीं का हम आज अध्ययन करेंगे। सिर्फ जैसे कि हमने पिछली कक्षा में साखी में गुरुदेव का अंग, गुरु का क्या महत्व है, सुमरन को अंग, विरह को अंग, विरह ईश्वर के विरह में आत्मा किस तरह तड़पती रहती है, उसी का चित्रण है। इसी तरह उसी क्रम में हम आज पर्चा को अंग के बारे में अध्ययन करेंगे। और पार ब्रह्म के तेज का कैसा है अनुमान, केवो को शोभा नहीं देखे ही परमान, अगम अगोचर गम नहीं जहाँ जगमई जोत, तहाँ कबीरा बंदगी पाप पुण्य नहीं छोत। हद छोड़ बेहद गया किया सुन स्नान, मुनिजन महलन पावई तहाँ किया विश्राम। जब मैं था हरि नहीं अब हरि में नाय, प्रेम गली अति साकरी या में तो न समाय। प्रस्तुत पद्यांश कबीर वांग्मय के पर्चा को अंग से संकलित है। ये पद संत कबीरदास द्वारा रचित है। संत कबीरदास के सिरमौर कवि, संत काव्यधारा के सिरमौर कवि संत कबीर की रचनाएं साखी शब्द रमैनी है, जो बीजक में संकलित है। और इस पद में कबीरदास जी कहते हैं, पर ब्रह्म का तेज का कैसा है अनुमान, कहे वो को शोभा नहीं देखे ही। अतः परब्रह्म के उस तेज युक्त सौंदर्य का क्या अनुमान लगाया जा सकता है। पार ब्रह्म के तेज का कैसा है अनुमान, उस परब्रह्म के उस तेज युक्त सौंदर्य का क्या अनुमान लगाया, अर्थात नहीं। कब लगाया जा सकता है, कहवो को शोभा नहीं देखे ही प्रमाण। इसके उत्तर में यही कहा जा सकता है कि वह शोभा एकथनीय है, कहिए को शोभा नहीं देखे ही, और वह केवल साक्षात अपरोक्ष अनुभूति का विषय है। हम साक्षात अपरोक्ष अनुभूति का विषय देखे ही प्रमाण हो, अर्थात वह देखने पर भी प्रमाणित हो सकती है, अर्थात केवल तो महसूस किया जाए, अपरोक्ष रूप अनुभूत विषय है। तो पार ब्रह्म के तेज को कैसा है अनुमान, कहने को शोभा नहीं देखे ही प्रमाण। तो परब्रह्म के उस तेज सौंदर्य का क्या अनुमान लगाया जा सकता है, अर्थात नहीं। इसके उत्तर में यही कहा जा सकता है कि वह शोभा एकथनीय है और वह केवल साक्षात अपरोक्ष अनुभूति का विषय है, उसका देखने पर ही प्रमाण होगी। अतः अगम अगोचर गम नहीं, जहाँ जगमगे जोत, तहाँ कबीरा बंदगी पाप पुण्य नहीं हो छोत। यह वह ज्योति ऐसे स्नान पर जगह के प्रकाश कर रही है। अगम अगोचर गम नहीं, जहाँ जगमई ज्योत, अतः जगमई वह ज्योति ऐसे स्थान पर जगमगा प्रकाशित कर रही है जो अगम्य है, अगोचर है, इंद्रियातीत है और जिस तक कोई गति नहीं है, जिस तक कोई गति नहीं है, अगम अगोचर गम नहीं जगमगे, अर्थात वह ज्योति ऐसे स्थान पर भगवान प्रकाशित कर रही है जहाँ जो अगम्य है, अगोचर है, अगोचर अर्थात इंद्रियातीत है और जिस तक कोई गति तक नहीं है। तहाँ कबीरा बंदगी पाप नहीं होता, तो कबीर वहाँ तक उसको वंदगी या नमन करता है। तहाँ कबीरा बंदगी, तो वह कबीर वहाँ पर उसको नमन बंदगी या नमन करता है, बंदगी या नमन करता है जहाँ पाप पुण्य का स्पर्श तक नहीं, पाप पुण्य नहीं छूत, अर्थात जिसको पाप और पुण्य उसको स्पर्श तक नहीं है, वह स्थान धर्म अधर्म से ऊपर है। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है, वह ज्योति ऐसे स्थान पर जमा कर प्रकाशित करती है जहाँ न तो कोई पहुँच सकता है, अगम्य है, अगोचर है, इंद्रियातीत है और जिस तक गति तक नहीं है। कबीर वहाँ पर उसको नमन करता है, वंदगी या नमन करता है, उस शक्ति को नमन, उस ज्योति को, उस प्रकाश को नमन करता है जहाँ पाप पुण्य का स्पर्श तक नहीं है। वह स्थान धर्म और अधर्म से पाप पुण्य नहीं छूता था, इसको पाप और पुण्य भी जिसको स्पर्श नहीं कर सकते, उस स्थान धर्म और अधर्म से ऊपर होता है। हद छोड़ बेहद गया, किया शून्य स्नान, मुनिजन महलन पावई, तहाँ किया विश्राम। अतः जब मैं असीम सीमा सीमा को छोड़कर असीम में पहुंचा, हद छोड़ बेहद गया, अर्थात मैं ससीम यानी सीमा को छोड़कर असीम में पहुंचा, तब मैंने शून्य में जाकर स्नान किया, डुबकी लगाई, शून्य किया, शून्य किया स्नान, अर्थात शून्य में स्नान किया या अवगाहन किया, डूब गया। मुनिजन महलन पावई तहाँ किया, और मैंने उस प्रासाद में विश्राम किया जिसे मुनि जन भी नहीं प्राप्त करते। अर्थात शून्य सरोवर में सहस्राधार का दिव्य सरोवर है, जब मुनिजन दुर्लभ प्रसाद निर्विकार ब्रह्म की स्थिति है। अर्थात मैंने ससीम यानी सीमा को छोड़कर असीम पहुंचा, तब मैंने शून्य में जाकर स्नान किया, डुबकी लगाई, आह्वान किया और मैंने उस प्रसाद में विश्राम किया। मुनिजन महल न पावई, जहाँ मुनिजन भी उस महल को प्राप्त नहीं करते। अर्थात शून्य सरोवर ब्रह्मास्त्र दिव्य सरोवर है, जहाँ मुनि दुर्लभ प्रसन्न कर ब्रह्म की स्थिति होती है। आगे है, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि में नाय, प्रेम गलियत साकरी या मैं दोन समाय। कबीरदास जी कहते हैं, जब मैं, जब मेरे मन में अहम भाव था तब हरि नहीं थे। जब मैं था अर्थात जब मेरे मन में अहंकार भाव था तो हरि को नहीं पा सकता, हरि नहीं थे। और जब हरि मेरे हैं तो अहम भाव नहीं है। अब हरि में ना आए और अब मेरे मन में अहम भाव नहीं रहा है। अतः प्रेम गली अति साकरी या में दो। अब प्रेम की गली अत्यंत संकीर्ण है, अत्यंत छोटी है, इसमें दो नहीं समा सकते। मतलब मैं और हरि यानी भगवान दोनों एक साथ नहीं जाते। ज्ञान आने पर सब प्रकार की जो ब्रह्म की जो भावना है दृढ़ होती चल जाती है। इस प्रकार इसमें जब हम ईश्वर से प्रेम की गली अत्यंत संकीर्ण होती है, इसमें दो नहीं समा सकते। ज्ञान होने पर सर्व खलित ब्रह्म की भावना दृढ़ होती चली जाती है। इस प्रकार जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि में ना प्रेम गली अति साकरी अर्थात कबीरदास जी कहते हैं, जब मैं मन में, मेरे मन में अहम भाव था तब हरि नहीं थे, अर्थात हरि का दर्शन नहीं होते। और जब हरि के दर्शन हुए तो मेरे में अहंकार भाव नहीं, अर्थात मैं सभी प्रकार से अहंकार जो घमंड था वो दूर हो गया है। प्रेम गली अति साकरी, अर्थात प्रेम की जो गली है अत्यंत संकीर्ण है, छोटी है, या मैं दोनों, इसमें दोनों एक साथ अहम और हरि यानी ईश्वर दोनों एक साथ नहीं समा सकते। इसलिए ज्ञान होने पर सभी प्रकार के जो कष्ट है, खालिद है, पाप है, वो परब्रह्म की भावना से दृढ़ हो जाती है। इस प्रकार पार ब्रह्म का तेज को कैसा है अनुमान, कहने को शोभा नहीं देखे ही प्रमाण। अर्थात परब्रह्म के उस तेज युक्त सौंदर्य का क्या अनुमान लगाया जा सकता है? उसके उत्तर में यही कहा जा सकता है कि वह शोभा एकत्व नहीं है, वह केवल साक्षात अपरोक्ष अनुभूति का विषय है, देखे ही उसका प्रमाण हो सकता है। अगम अगोचर गम नहीं, जहाँ जग में जो तहाँ कबीरा बंदगी पाप पुण्य नहीं छोड़। अर्थात वह ज्योति ऐसे स्थान पर जगमा रही है, प्रकाशित कर रही है जो अगम्य है, पहुंचा नहीं जाता, अगम इंद्रियातीत है, जिस तक गति नहीं है। कबीर वहां पर उसको बंदगी को नमन करता है। तहाँ कबीरा बंदगी, अर्थात कबीर उस बंदगी को नमन करता है जहाँ पाप पुण्य का स्पर्श तक नहीं, पाप पुण्य नहीं छोड़, जहाँ पाप और पुण्य का स्पर्श तक नहीं होता, वह स्थान धर्म और अधर्म से ऊपर होता है। हद चौहड़ बेद गया किया सुन स्नान, मुनिजन महलन पावई तहाँ किया विश्राम। जब मैं ससीम सीमा को छोड़कर असीम में पहुंचा तब मैंने शून्य में स्नान किया। हद चौहड़ वेद गया किया शून्य स्नान, अर्थात मैं ससीम सीमा को छोड़कर असीम सीमा में पहुंचा तब मैंने शून्य में स्नान किया, उगाहन किया, डुबकी लगाई, तो मैंने उस प्रसाद में विश्राम किया। मुनिजन महलन पावई तहाँ किया, अर्थात मुनि जन को भी जिसको प्राप्त नहीं करते उस मैंने उस प्रसाद में विश्राम किया। अच्छा, सुन सरोवर सहस्त्रवार का दिव्य सरोवर है, मुनि जन दुर्लभ प्रसाद निर्विकार ब्रह्म की स्थिति है। वहाँ मैंने कहा जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि में ना, प्रेम गली अति साकरी या मैं दोनों समान। जब कबीरदास जी कहते हैं जब मैं था, अहम भाव था, तब मेरे में हरि नहीं, हरि प्राप्त नहीं हुए। जब हरि है तो मेरे अहम भाव नहीं रहा। अतः प्रेम गली अति साकरी, तब प्रेम की जो गली है अत्यंत संकीर्ण होती है, इसमें दो नहीं समा सके, दो नहीं समाए। अत्यंत अर्थात ज्ञान होने पर सर्व खलित जब ब्रह्म की भावना दृढ़ होती चली जाती है। इसी का इस पद में प्रतिपादन किया गया है।
और इस पद की जो विशेषता है, पर्चा को में कबीर ने आध्यात्मिक आनंद की असीमता की अनुभूतिमयी व्यंजना की है। पर्चा यानी आत्म साक्षात्कार तत्जनित आनंद की अवस्था है। पर्चा को में कबीर ने आध्यात्मिक प्रेम, ज्ञान भक्ति, नाद योग, सुरति योग इत्यादि अन्य साधनाओं से प्राप्त परम तत्व के साक्षात्कार के जनित आनंदभूति का चित्रण किया है। आत्मा परमात्मा के दाम्पत्य भाव का यहाँ निरूपण हुआ है। ये रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार है तथा भाषा सधुक्कड़ी है। इस तरह इसमें सभी का समावेश है। और दूसरा है पद है निह कर्मी प्रतिव्रता को अंग। निह प्रति प्रतिव्रता को अंग। नैन अंतर आवतु नैन जहाँ तो ले, न हो देखू और को न तुझ देखन देऊं। कबीर रेख सिंदूर की काजल दिया न जाए, नैनन रमिया रम रहा दूजा कहाँ समाए। मन परतितन प्रेम रस ना इस तन में ढंग, क्या जानूं उस पीव को कैसे रहे रंग। प्रस्तुत पद्यांश में कबीर से संकलित इस पद में कबीरदास द्वारा रचित है। नियकर्म प्रतियोगिता को अंग से ग्रहित है। जीवात्मा का अन्न भाव से ईश्वर रूपी पति के अनुरुक्त होना और उसके प्रतिव्रता रूप का चित्रण करना ही नियकर्म प्रतियोगिता का अंग है। तो कबीरदास कहे जाए, नैना अंतर आवतु नैन जहाँ तो ही ले, ना हूँ देखू और को ना तो देखूँ। कबीरदास कहते हैं, हे प्रिय, तुम मेरे नेत्रों में समा जाओ। नैनन आतर आओ सो नैन जहाँ तो लो। तो कबीरदास जी कहते हैं, हे प्रिय, तुम मेरे नेत्रों में समा जाओ और मैं तुम्हें वहाँ विराज कर नेत्रों को बंद कर लूँ। नैन जहाँ तो लो, और जैसे ही आप मेरे नेत्रों में आए तो मैं नेत्रों में आपको बंद कर लूँ। ना हो देखूँ और को ना दे देखूँ, और मैं न तो किसी अन्य को देखूँ और न तुम्हें किसी अन्य को देखने दूँ। ना हो देखूँ और को, अर्थात अगर मैं और किसी को देख जाऊंगा तो आप नेत्रों से निकल जाएंगे। इसलिए हूँ ना हो देखूँ और को ना तुझ देखन दूँ, मैं न तो किसी अन्य को देखूँ और न तुम्हें किसी अन्य को देखने दूँ। अर्थात यहाँ अनन्य प्रेम की व्यंजना हुई है। लौकिक प्रेम में प्रेमी पर एकांत अधिकार की भावना होती है, जिसकी अभिव्यक्ति यहाँ पर हुई है। अर्थात नैनन अंतर आवतो, तो हे प्रीतम, हे प्रिय, तुम मेरे नेत्रों में समा जाओ, मेरे नेत्रों में आकर समा जाओ। मैं तुम्हें नैनन जहाँ पर दूँ और मैं तुम्हें वहाँ विराज कर नेत्रों को बंद कर लूँगी, झाँप लो यानी झुमकी लगा लूँगी, अर्थात नेत्रों में वसा लूँगी। ना हो देखो और को ना तो देखना, और मैं न तो किसी अन्य को देखूँ और न तुम्हें किसी अन्य को देखने दूँ। अत्यंत यहाँ अन्य प्रेम की व्यंजना हुई है और लौकिक प्रेम में प्रेमी पर एकांतिक अधिकार की भावना होती है, जिसकी अभिव्यक्ति इस पद में हुई है। आगे कबीरदास जी कहते हैं, कबीर रेख सिंदूर की काजल दिया न जाए, नैनन रमिया रम रहा तू चा कहाँ समा। तो कबीरदास जी कहते हैं, जब आंखों में सिंदूर की रेखा रहती है अर्थात अनुराग की रक्तिमा होती है, तब तो उस समय उसमें काजल समाया नहीं जा सकता। कबीर रेख सिंदूर की काजल दिया ना, कबीरदास जी कहते हैं जब आंखों में सिंदूर की रेखा रहती है अर्थात अनुराग की रक्तिमा होती है, तब उस समय उसमें काजल नहीं लगा जाता। उसी प्रकार नैनन रमिया रमि रहा दूजा कहाँ सा, जब नेत्रों में राम समाया हुआ है तो उस प्रेम की लालिमा है तो है, तो दूसरे के लिए विषय वासनाओं या अन्य साधनाओं के लिए कहाँ स्थान है, अर्थात उसमें काजल का रूप माया के आकर्षण कैसे समा सकते हैं। अर्थात इस पद में प्रेम की अनंतता का चित्रण हुआ है। यहाँ रूपों की व्यंजना हुई है और इस पद में दृष्टांत अलंकार। अतः कबीर रेख सिंदूर की काजल दिए न जाए, नैन रम्या रमि रहा दूजा कहाँ से। कबीरदास जी कहते हैं जब आंखों में सिंदूर की रेखा रहती है अर्थात अनुराग की रक्तिमा होती है, तो उस समय उसमें काजल नहीं लगाया जा सकता। उसी पर जब नेत्रों में राम समाया होता है तो उसके प्रेम की लालिमा है, तो दूसरे के लिए विषय वासनाओं या अन्य साधनाओं के लिए कहाँ स्थान है, अर्थात उसमें काजल का रूप माया के आकर्षण कैसे समझ सकते हैं। और आगे है, मन प्रीतिन प्रेम रस ना इस तन में ढंग, क्या जानूं उस पीव सो कैसे रहसी रंग। अर्थात मेरे मन में स्वामी के प्रति न विश्वास है, न प्रतीति न प्रेम रस, न तो मेरे मन में स्वामी के प्रति विश्वास है, न ही प्रेम रस है, न इस शरीर में कोई ढंग, न इस तन में ढंग, न इस ढंग शरीर में कोई ढंग है, इसलिए क्या जानूं उस पीव को कैसे रहे रंग। अर्थात इसलिए मैं क्या जानूं उस प्रीतम के साथ किस प्रकार का रंग अनुराग रहेगा। क्या जानूं उस पीव सो कैसे रहे रंग, कैसा तो अनुराग है। यहाँ लौकिक प्रेम से अलौकिक प्रेम की व्यंजना है। इस पद में समासोक्ति अलंकार। अतः मन प्रीति न प्रेम रस न इस तन में ढंग, मेरे मन में न तो स्वामी के प्रति विश्वास है, प्रतीति यानी विश्वास है, न प्रेम रस और न ही प्रेम रस है, और न इस तन में ढंग और न इस में शरीर में किसी प्रकार की कोई ढंग है, इसलिए क्या जानूं उस पीव सो कैसी रहे। इसलिए मैं क्या जानूं उस प्रीतम के साथ किस प्रकार का अनुराग रहेगा अतः प्रेम रहेगा। यह अलौकिक प्रेम से अलौकिक प्रेम की व्यंजना है। इस पद में समासोक्ति अलंकार है। नैनन अंतर आवतु नैन जहाँ तो ही ले, न हो देखू और को न चुत देखन दे। अर्थात कबीरदास जी कहते हैं, हे प्रीतम, हे प्रिय, तुम मेरे नेत्रों में समा जाओ। नैनन अंतर आओ तो नैन जहाँ तो ही ले, ना हो देखूं और को ना देखन देऊं। कबीर कहते हैं, हे प्रिय, तुम मेरे नेत्रों में समा जाओ, मैं तुम्हें वहां विराज कर नेत्रों को बंद कर लूंगा, अर्थात झपकी ले लूंगा, झांपी झपकी लूंगा, अर्थात नेत्रों में बसा लूंगा, ताकि ना हो देखूं और को, मैं न तो किसी अन्य को देखूं और ना तुझ देखन दूं और न तुम्हें किसी अन्य को देखने दूं। इसका कारण अर्थात मैं किसी और को देखूंगा तो आप बाहर से निकल जाओगे। अतः यहाँ अनन्य प्रेम की व्यंजना हुई है। लौकिक प्रेम में प्रेमी पर एकांतिक अधिकार की भावना होती है, जिसकी अभिव्यक्ति इस पद में हुई है। आगे है, कबीर रेख सिंदूर की काजल दिया न जाए, नैनन रमिया रमि रहा दूजा काश। कबीर कहते हैं कि जब आंखों में सिंदूर की रेखा रहती है, अर्थात अनुराग की रक्तिमा होती है, तब उस समय उसमें काजल नहीं लगाया जा सकता। उसी प्रकार नैनन रमिया रमि रहा, जब नेत्रों में राम समाया हुआ है, उस प्रेम की लालिमा है, तो दूसरे के लिए विषय वासनाओं या अन्य साधनाओं के लिए स्थान कहाँ है, दूजा कहाँ समय, तो दूसरों के लिए स्थान कहाँ है। अर्थात इसमें काजल रूप माया के आकर्षण कैसे समा सकते हैं। इस पद में प्रेम की अनन्य व्यंजना हुई है। अतः मन प्रतीत न प्रेम रस, ना इस तन में ढंग, क्या जानूं उस पीयूषो कैसे रहते। मेरे मन में स्वामी के प्रति न तो विश्वास है, न प्रेम रस है और न ही शरीर में कोई ढंग है, इसलिए क्या जानूं उस पीयूष, अर्थात मैं उस प्रीतम के, इसलिए क्या जानूं उस प्रीतम के साथ किस प्रकार का अनुराग रहेगा, किस प्रकार का प्रेम रहेगा, कैसे रहसी रंग उसके साथ किस प्रकार का रंग अनुराग या प्रेम रहेगा। यहाँ लौकिक प्रेम की, अलौकिक प्रेम की व्यंजना हुई है। इस प्रकार कबीरदास ने इसकी जो विशेषता है, प्रचार से भगवान के प्रति जीव का जो प्रेम जागा है उसका सघन होकर अनन्य हो जाना स्वाभाविक है। ऐसे ही जीवात्मा के अनन्य भाव से ईश्वर रूप के प्रति में अनुरक्त होना, उसके पतिव्रता रूप का चित्रण निहकर्मिता को अंग में हुआ है, जो इस पद के द्रष्टव्य है। निहकर्मी से निष्काम, निष्कर्मी से निकर्मी अर्थ, परिचय प्राप्त जीवात्मा का स्वरूप इन तीनों ही अर्थों में व्यक्त हुआ है। इसकी पद की भाषा सदुकड़ी है और ये साखियों मुक्त है। अतः जो कबीरदास की जो भाषा है वो सधुक्कड़ी है, पंचमेल खिचड़ी अर्थात सभी जो बोली हैं उनका प्रयोग किया गया है, इसलिए उनको भाषा को सधुक्कड़ी कहा। Thank you, धन्यवाद।